Sudan में फंसे 3000 भारतीयों में से 26 अप्रैल की रात को 336 भारतीयों को लेकर पहली उड़ान दिल्ली पहुंच गई। एयरपोर्ट पर पहुंचते ही लोगों ने भारत माता की जय, इंडियन आर्मी जिंदाबाद, pm modi जिंदाबाद के नारे लगाए। भारत सरकार ने भारतीयों को वहां से सुरक्षित निकालने के लिए operation kaveri शुरू किया था। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने ट्वीट कर लिखा, operation kaveri जारी है। फंसे हुए भारतीयों का चौथा जत्था पोर्ट sudan से जेद्दा के लिए रवाना हुआ। IAFC 130J ने 136 यात्रियों के साथ उड़ान भरी।
Operation Kaveri, naturally there would be a degree of focus on number of Indians who are stuck in Sudan, how many have come back, how many we are planning to bring back, which is a very significant and probably the most important consideration for Government of India. But I would also suggest to you to keep in mind the ecosystem in which this exercise of assisting and bringing back the stranded Indians is taking place. And the ecosystem comprises of, as I said, highly volatile conflict zone situation in Sudan.
Sudan से लौटे एक भारतीय नागरिक ने कहा, भारत सरकार ने हमारा बहुत साथ दिया। बड़ी बात यह है कि हमें यहां सुरक्षित पहुंचाया गया, क्योंकि वहां बहुत खतरा था।
Sudan में हम लोग थे, वहाँ गोला बारूद काफ़ी दंगे हो रहे थे। अपने भारत सरकार द्वारा जो भी सुविधा मिली उसी द्वारा हम लोग यहाँ जद्दा आए और जद्दा से अभी यहाँ के गवर्नमेंट द्वारा इंडिया के लिए जा रहे हैं। बाकी सब कुछ सुविधा अच्छा मिला, ये खाना पीना है जो भी कुछ बहुत बढ़िया रहा।
ज्यादा लड़ाई थी वहाँ पे?
बहुत ज़्यादा लड़ाई है। ये हम लोगों का रूम है, यहीं पे हो रहा था, बाजू में हो रहा था। वहाँ तो खाने के लिए भी परेशान थे हम लोग, 2-3 दिन ऐसे बहुत परेशान थे।
जेद्दा से रवाना होने से पहले विदेश राज्य मंत्री वी मुरलीधरन ने विमान के अंदर यात्रियों के साथ एक वीडियो शेयर करते हुए ट्वीट कर लिखा, जेद्दा से भारतीयों को तेजी से वापस घर भेजने का हमारा प्रयास रंग ला रहा है। IAF C-17 globe master द्वारा यात्रा करते हुए 246 भारतीय जल्द ही मुंबई में होंगे। जेद्दा हवाई अड्डे पर उन्हें विदा करते हुए खुशी हुई।
4 घंटे के लिए, 6 घंटे के लिए युद्ध रुक गया और हमारे भारत के बच्चे जो है भारत में आ गए। यह भारत का कद सारी दुनिया में बड़ा है मेरे बहनों भाइयों। अब Sudan में मैं सुना यहां कांग्रेस के एक बड़े नेता कह रहे थे कि साहब Sudan में भारत के लोग फंस गए हैं, वहां पर आर्मी और पैरामिलिट्री फोर्सेज के बीच संघर्ष चल रहा है, गृह युद्ध जैसी स्थिति वहां पर पैदा हो गई है, कई हमारे भारतवासी वहां पर फंसे हुए हैं। हमारे प्रधानमंत्री ने चटपट फैसला किया कि हमारे जो बच्चे वहां पर फंसे हैं, भारत के रहने वाले हैं, हम उनको भारत लाएंगे।
चाहे कितना भी बड़ा जोखिम क्यों ना उठाना पड़े।
इस ऑपरेशन का नाम कावेरी नदी पर रखा गया है, जो कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच बहती है। ऐसा कहा जा रहा है कि Sudan में फंसे अधिकतर लोग दक्षिण भारत से ही हैं। हालांकि ऐसा पहली बार नहीं है जब किसी ऑपरेशन रेस्क्यू का नाम किसी नदी पर रखा गया है। पिछले साल यूक्रेन पर रूस के हमले के मद्देनजर भारत ने ऑपरेशन गंगा शुरू किया था। इसके तहत यूक्रेन में फंसे भारतीयों को वापस लाया गया था।